हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित है। NDT and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम radiography testing मतलब आरटी में अगर आप इंटरव्यू देने जाते हैं तो आपको कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और उसमें आपको क्या-क्या आंसर देने हैं वो मैं बताने वाला हूँ। तो इससे पहले मैंने रिसेंटली पेनिट्रेंट टेस्टिंग का वीडियो ऐसा ही बनाया हुआ था। उससे पहले मतलब दो या तीन महीने से पहले मैंने एमपीटी, यूटी और आरटी का भी मतलब RTFI का भी वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। इसमें मैंने इंटरव्यू के क्वेश्चन और आंसर जो है वो डिस्कशन किए हुए हैं। तो हमारा चैनल का इंटरव्यू क्वेश्चन वाला जो प्लेलिस्ट है उसमें ये सब पुराने वीडियो भी आपको मिल जाएंगे, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा। अगर आप इंटरव्यू के लिए जाने वाले हैं radiography testing में तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है। अभी मेरे पास टोटल आरटी में 15 क्वेश्चन है, तो वो क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं और उसके आंसर क्या देने हैं ये मैं आपको ये वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को कंप्लीट देखिए और ये वीडियो अपने दोस्तों और कलीग लोगों को शेयर करिए। तो यहाँ पे एक के बाद एक हम क्वेश्चन और उसके आंसर देखेंगे। तो सबसे पहले तो आपको यही पूछा जा सकता है कि what is meant by radiography testing. तो radiography testing क्या है? तो radiography testing is non destructive testing method which uses either X-rays और gamma rays to examine the internal structure और of manufactured component, identifying any flaws और डिफेक्ट्स। बराबर। तो radiography testing हमारा जो मेथड है उसमें हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का यूज करते हैं और इसमें एक्सरे और गामा रेज जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के पार्ट है, ये दोनों वेव्स का यूज करके मटेरियल जो है उसका इंटरनल स्ट्रक्चर जो है वो चेक करते हैं और इसमें कोई डिफेक्ट है कि नहीं वो चेक करने के लिए आरटी का यूज किया जाता है। In radiography testing the test part is placed between radiation source and film. बराबर। तो आपका टेस्ट पार्ट जो है वो आपका सोर्स और फिल्म के बीच में रखा जाता है। बराबर। तो इस तरह से radiography testing का बेसिक सेटअप जो है वो रहता है।
उसके बाद radiography testing का प्रिंसिपल क्या है, मतलब कि कौन से साइंटिफिक प्रिंसिपल के बेसिस पे radiography testing वर्क करता है। ठीक है, तो आप कोई भी इंटरव्यू के लिए जाओ, कोई भी मेथड के लिए, चाहे वो एलपीटी, रेडियोग्राफी, यूटी या एमपीटी, जो भी मेथड के लिए आप चाहते हो तो उसका साइंटिफिक प्रिंसिपल आपको पता होना ही चाहिए। ये क्वेश्चन जो है वो जनरली पूछा जाता है। तो radiography testing की बात करें तो it is based on principle that radiation is absorb and scattered as it passes through an object. तो रेडिएशन जो है उसका एब्सॉर्प्शन और उसका पेनिट्रेशन, बराबर। तो जनरली आपको एक सेंटेंस में आंसर देना है तो आप ऐसा बोल सकते हैं, radiographic absorption and penetration is the principle या scientific principle of radiography testing, बराबर। तो रेडियोग्राफी एब्सॉर्प्शन एंड पेनिट्रेशन जो है वो आरटी का प्रिंसिपल है। उसके बाद how are X-rays produce, बराबर। तो एक्सरे जो है वो कैसे प्रोड्यूस किया जाता है, तो X-rays are commonly produce in X-ray tubes by accelerating electrons through potential difference, मतलब कि voltage drop, and directing them into a target material. और target material as a tungsten use किया जाता है। तो एक्सरे ट्यूब में ये एक्सरे जनरेट होते हैं। इसमें हाई स्पीड एक्सेलरेटिंग इलेक्ट्रॉन्स जो है उसमें पोटेंशियल डिफरेंस मतलब कि वोल्टेज ड्रॉप क्रिएट किया जाता है और ये इलेक्ट्रॉन जो है उसको टारगेट मटेरियल पे स्ट्राइक किया जाता है, बराबर। हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन को टारगेट मटेरियल के पे आप स्ट्राइक करोगे तो एक्सरेस जो है वो प्रोड्यूस होते हैं। तो एक्सरे का भी मैंने अलग से वीडियो बनाया है, बराबर, कि उसमें एक्सरे मशीन कैसे वर्क करता है और आपका एक्सरे कैसे जनरेट होता है, तो वो वीडियो भी आप पहले देख लीजिएगा तो आपको इसमें आइडिया आ जाएगा। इसके बाद एक और क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है कि what is film contrast in radiography, बराबर। फिल्म कॉन्ट्रास्ट जो है वो क्या है, तो contrast is the difference between difference in density और difference in degree of greyness between areas of the radiographic image, बराबर। तो इसमें आपका जो फिल्म है वो तो ब्लैक एंड वाइट ही होगा, तो उसका जो ग्रेनेस है उसमें जो डिफरेंस आपको दिखता है उसको आ, मतलब कि डेंसिटी में जो डिफरेंस दिखता है उसको फिल्म कॉन्ट्रास्ट बोलते हैं। और ये जो कॉन्ट्रास्ट है उसका स्पेशली डेफिनेशन आपको देना है। तो contrast is comparison between film densities between different area of radiograph, बराबर। यहाँ पे जो डेंसिटी की मैं बात बोल रहा हूँ वो आपका फिल्म डेंसिटी है, ठीक है। उसको मेजर करने के लिए आप डेंसिटोमीटर का यूज करते हैं। तो फिल्म डेंसिटीज का डिफरेंस जो है वो आपका कॉन्ट्रास्ट है। तो कॉन्ट्रास्ट का दो टाइप है, एक सब्जेक्ट कॉन्ट्रास्ट और फिल्म कॉन्ट्रास्ट, बराबर। तो ये आपका दो टाइप का कॉन्ट्रास्ट रहता है। उसके बाद रेडियोग्राफिक फिल्म का भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आरटी फिल्म जो है वो कौन-कौन से मटेरियल से बनी हुई होती है, मतलब उसमें क्या-क्या लेयर वगैरह सब रहते हैं। तो radiographic film consist of three layers, उसमें तीन लेयर रहते हैं। Base layer is made of plastic base, image layer is consist of soft emulsion of microscopic grain of silver bromide, मतलब कि AgBr, and outer layer जो कि जिलेटिन लेयर भी उसको बोला जाता है, on both side is a protective layer, बराबर। तो इसमें तीन लेयर है। जो फर्स्ट वाला मतलब कि बेस लेयर है वो प्लास्टिक का बना हुआ होता है। दूसरा मतलब उसके अंदर वाला जो रहता है वो इमेज लेयर है, जिसमें आपका इमेज बनता है फिल्म में, और आउटर लेयर जो है जो जिलेटिन का बना हुआ होता है। यहाँ पे मैंने इसका फिगर भी बताया है, देखिए फिल्म जो है वो आपका इस टाइप से होता है। ये आपका सेंटर वाला जो लेयर है ये आपका बेज लेयर है, जो एसीटेट बेज या पॉलिस्टर का बना हुआ होता है, पॉलिस्टर मतलब प्लास्टिक का। और उसके आजू बाजू वाला जो लेयर है जिसमें आपका इमेज बनेगा, जिसको इमल्शन लेयर या इमेज लेयर बोला जाता है। और बाहर की साइड का ये आपका प्रोटेक्टिव लेयर है, बराबर। तो जब भी आप ये जो आ, मैंने फिल्म बताया, ये आपका फिल्म जब आप एकदम बॉक्स में से निकालते हो नया फिल्म, तो इस टाइप से आपका फिल्म रहता है। अभी आप इसमें जैसे रेडियोग्राफी आपने कर लिया, उसके बाद डेवलपमेंट वगैरह सब आप करोगे तो ये प्रोटेक्टिव लेयर जो है वो निकल जाएगा और यहाँ पे आपका इमेज बनेगा। आपका इमल्शन लेयर जो है वहाँ पे आपका इमेज क्रिएट होता है। उसके बाद what is D W D I in radiography. तो डी डब्ल्यू डी आई का फुल फॉर्म जो है वो डबल वॉल डबल इमेज ऐसा होता है।
बराबर, ये रेडियोग्राफी का एक टेक्निक है, बराबर। तो आरटी में बहुत सारी टेक्निक यूज होती है। तो डी डब्ल्यू डी आई जैसा ही सिंगल वॉल सिंगल इमेज मतलब S W S I technique का भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, या फिर डबल वॉल सिंगल इमेज मतलब डी डब्ल्यू एस आई, ये टेक्निक भी यूज होती है। तो इसका मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, तो इसमें मैंने ये तीनों टेक्निक है वो कैसे यूज होता है बताया हुआ है, तो वो आप ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पे डी डब्ल्यू डी आई जो टेक्निक है वो कब यूज होता है, तो pipe having diameter less than 89 mm, तो 89 mm से कम आपका पाइप का डायामीटर है तो वो टाइम पे आप डी डब्ल्यू डी आई टेक्निक जो है वो यूज कर सकते हैं। इसके बाद व्हाट इज जियोमेट्रिक अनशार्पनेस मतलब कि यूजी क्या है, ऐसा भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जियोमेट्रिक अनशार्पनेस जो है that refers to the loss of definition that is the result of geometric factors of the radiographic equipment and setup. तो ये जो आपका आरटी में जो डेफिनेशन रहता है उसका भी मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है। उसमें मैंने रेडियोग्राफी फिल्म जो आप यूज़ करते हो उसमें डेफिनेशन क्या होता है और कौन-कौन से फैक्टर जो है वो डेफिनेशन को इफेक्ट करते हैं वो डिस्कशन किया हुआ है। तो जियोमेट्रिक अनशार्पनेस है वो भी आपकी फिल्म की डेफिनेशन को एक इफेक्ट करता है। तो इसमें काफ़ी सारे फैक्टर रहते हैं, तो इसमें से मोस्ट ऑफली तीन फैक्टर है जो आपकी जियोमेट्रिक अनशार्पनेस को इफेक्ट करेंगे। उसमें पहला जो है वो आपका सोर्स का साइज है, दूसरा है वो एस एफ डी है और तीसरा जो है ओ एफ डी। ओ एफ डी मतलब ऑब्जेक्ट टू फिल्म डिस्टेंस। तो यहाँ पे it occurs because the radiation does not originate from a single point but rather over an area. तो आपका जो रेडिएशन है वो एक सिंगल स्पॉट होना चाहिए, सिंगल सोर्स होना चाहिए। तो सोर्स आपका एक सिंगल स्पॉट है तो वहाँ से आपको जो जियोमेट्रिक अनशार्पनेस मिलेगा वो बहुत कम रहता है, वो आपके लिए बहुत अच्छा है। पर सिंगल पॉइंट सोर्स हो, जो है वो मिलना बहुत मुश्किल है, इसलिए जो सोर्स रहता है वो मोस्ट ऑफली ऐसा स्क्वायर सोर्स रहता है। तो ये जो स्क्वायर सोर्स है इसके कारण आपको जियोमेट्रिक अनशार्पनेस है वो इंक्रीज होता है।
तो यहाँ पे जो तीन फैक्टर है उसमें पहला सोर्स का साइज है। तो सोर्स का साइज अगर डिक्रीज होगा, जितना हो सके उतना हमको डिक्रीज करना है, तो आपका यूजी जो है वो डिक्रीज होगा। वैसे ही एसएफडी इंक्रीज होगा तो यूजी डिक्रीज होगा। और ओएफडी मतलब object to film distance increase, मतलब कि आपको ज़्यादा रखना है, तो इससे क्या होगा, आपका यूजी जो है वो इंक्रीज होगा, सॉरी डिक्रीज होगा। ठीक है, तो ये तीन फैक्टर जो है वो आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, ये आपका आठ नंबर का क्वेश्चन मैंने बताया हुआ है कि what is sensitivity in radiography testing, what is two two T sensitivity. ठीक है, तो टू टू टी सेंसिटिविटी के बारे में आपको ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो सबसे पहले तो सेंसिटिविटी किसको बोलेंगे, तो in industrial radiography radiographic sensitivity is qualitative term referring to the size of the smallest detail that can be recorded on the film or radiograph. तो ये एक टाइप का क्वालिटेटिव टर्म है, ठीक है। और आपको जो फिल्म है आपका आरटी का, उसमें कौन सा छोटे से छोटा कौन सा डिसकंटिन्यूटी आपको मिल सकता है, मतलब कि कौन से साइज का छोटे से छोटा डिसकंटिन्यूटी मिलेगा, वो आपको फिल्म का सेंसिटिविटी डिफाइन करता है। ठीक है, तो कितना छोटे से छोटा डिसकंटिन्यूटी आप फिल्म में देख सकते हैं वो आपका फिल्म का सेंसिटिविटी है। तो अभी टू टू टी जो टर्म है इसका मतलब क्या है, तो the meaning of two two T is simply two refers to the image quality indicator thickness is two percent of the specimen. ठीक है, तो टू टू टी जो है उसमें ये टू जो है ये क्या बो, बोला जाता है कि आपका जो जॉब है जिसका आप रेडियोग्राफी करते हैं उसका टू परसेंट थिकनेस आपको कंसिडर करना है। And two T is our required sensitivity level, मतलब कि ये जो टू टी है आपने अगर hole type I Q I use किया है तो two T sensitive two T hole जो है वो आपको दिखना चाहिए। ठीक है, तो आपका जो आई क्यू आई जो है उसका थिकनेस जो है वो आपको two two percent of job thickness लेना है और आपका टू टी हॉल जो है वो विजिबल होना चाहिए। ठीक है, अगर आपने वायर टाइप I Q I लिया है तो उसमें वायर का जो साइज है वो आपको टू टी लेना है। ठीक है, तो ऐसे करके ये टू टू टी जो टर्म है वो कंसिडर करना है। वायर टाइप I Q I है तो वायर टाइप में टू टी साइज का जो वायर है वो आपका विजिबल होना चाहिए।
But all all the hole type IQI thickness are not exactly two percent of the test specimen thickness. ठीक है, तो ऐसा ज़रूरी भी नहीं है कि आपका हर एक हॉल टाइप IQI जो है उसका थिकनेस एग्जैक्टली टू परसेंट हो। ठीक है, तो इसका हॉल टाइप और वायर टाइप IQI का भी वीडियो आपको हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। अभी इसके बाद what is density in radiography, तो डेंसिटी का भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है और what is density range acceptable as per code. ठीक है, तो कोड में मोस्ट ऑफली ASME code के हिसाब से आपको पूछा जाएगा कि डेंसिटी का रेंज जो है वो कितना एक्सेप्टेबल है। तो इसमें देखिए the overall amount और degree of darkening on a radiograph. ठीक है, तो डेंसिटी किसको बोलेंगे कि ओवरऑल अमाउंट ऑफ या फिर डिग्री ऑफ डार्कनिंग। ठीक है, कितना फिल्म है आपका ब्लैक हुआ है, डार्कनिंग कितना हुआ है, वो आपका डेंसिटी दिखाता है। तो डेंसिटी का रेंज जो है वो एक्सरे के लिए 1.8 टू 2, ठीक है, इतना एक्सरे के लिए रेंज है और गामा रे के लिए 2 टू 4 डेंसिटी होना चाहिए। और ये जो दोनों वैल्यू है ये आपका सिंगल फिल्म व्यूइंग के लिए है। ठीक है, तो रेडिएशन जो है वो आपका एक वॉल में से पास हुआ है, तो उसके लिए एक्सरे में 1.8 टू 2 और गामा रे के लिए 2 टू 4 डी जितना डेंसिटी चाहिए। अगर कंपोजिट फिल्म व्यूइंग की बात करें, मतलब एक से ज़्यादा वॉल, मतलब कि डबल वॉल वाला आपका टेक्निक आपने यूज़ किया है, तो उसके लिए एक्सरे हो या गामा रे दोनों के लिए 1.3 डी जो है वो मिनिमम क्राइटेरिया है और मैक्सिमम 4 डी। ठीक है, तो कंपोजिट फिल्म व्यूइंग के लिए 1.3 टू 4 का ये क्राइटेरिया है एक्सरे या गामा रे कोई भी के लिए। इसके बाद what is the use of IQI in radiography. IQI मतलब कि इमेज क्वालिटी इंडिकेटर। तो IQI दो टाइप के मोस्टली यूज होते हैं, वायर टाइप और हॉल टाइप। तो इमेज क्वालिटी इंडिकेटर क्या है? It is device for showing the quality of radiograph. ठीक है, तो फिल्म का क्वालिटी देखने के लिए ये यूज होता है IQI या पेनिट्रामीटर या फिर इसको पेनी भी बोलते हैं। The quality of radiograph determines the amount of detail that can be shown. Generally, two type of IQI used in weld radiography, hole type and wire type IQI. ठीक है, तो इसमें IQI का मेन यूज जो है वो आपका फिल्म का क्वालिटी देखने के लिए यूज होता है।
उसके बाद what is radiation protection and how to achieve it. ठीक है, तो रेडिएशन प्रोटेक्शन क्या रहता है उसके रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। तो protection against radiation primarily design to hold radiation exposure to और बिलो अलाउेबल लिमिट। ठीक है, तो अलाउेबल लिमिट जो है उसके नीचे आपका रेडिएशन होना चाहिए, बराबर। तो ये आपका आपने रेडिएशन प्रोटेक्शन का यूज करके आप रेडिएशन का जो लिमिट है उसे नीचे रेडिएशन रख सकते हैं। तो there are three basic means of providing protection against radiation. तो तीन तरह से आप रेडिएशन से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो ये तीन चीज क्या है, पहला है टाइम। ठीक है, तो टाइम हो, हो सके उतना कम रहना चाहिए, मतलब कि रेडिएशन वाले एरिया में आपको हो सके उतना कम टाइम रहना है। ठीक है, तो आपको रेडिएशन से प्रोटेक्शन मिलेगा। डिस्टेंस जो है वो ज़्यादा रहना चाहिए। ठीक है, डिस्टेंस आपका रेडिएशन का जो सोर्स है उससे ज़्यादा डिस्टेंस पे आपको रहना है, तो भी आप रेडिएशन से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। और तीसरा है शील्डिंग। तो shielding as a shielding material आपको हैवी थिकनेस वाला मटेरियल यूज करना है। तो जनरली लीड या सीमेंट का यूज हम करते हैं। ठीक है, लीड या सीमेंट का, सीमेंट या कंक्रीट का यूज करके आप रेडिएशन से बच सकते हैं। तो ये तीन चीज है, टाइम, डिस्टेंस और शील्डिंग। ये तीनों चीज से आप रेडिएशन से प्रोटेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद how to measure wire type IQI sensitivity. ठीक है, wire type IQI sensitivity measure करने के लिए यहाँ पे इसका एक फॉर्मूला है। तो wire type IQI sensitivity is equal to least wire diameter visible. ठीक है, तो आपको कौन सा वायर जो है वो दिख रहा है, सबसे कम डायमीटर वाला कौन सा वायर दिख रहा है, into 100 divide by thickness. ठीक है, थिकनेस मतलब कि पार्ट का जो आपका थिकनेस है वो आपको लेना है। तो इससे आपको वायर टाइप का आईक्यूआई सेंसिटिविटी जो है वो मिल जाएगा। Acceptable sensitivity shall be 2%, hence penetrameter selection shall be 2% of the material thickness. बराबर, तो जनरली जो हम to to T sensitivity use करते हैं, जैसे मैंने आगे बात किया, तो उसमें ये जो 2% है ये आपका सेंसिटिविटी दिखाता है। तो ये जो सेंसिटिविटी है वो 2% होना चाहिए। ठीक है, तो आपका आईक्यूआई सेंसिटिविटी इनफ है।
उसके बाद difference between full radiography, spot radiography and acceptance criteria. ठीक है, तो फुल रेडियोग्राफी का एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया जो है वो आपको ASME section 8 division 1 उसका UW51 करके क्लोज है उसमें मिलेगा। स्पॉट रेडियोग्राफी का क्राइटेरिया जो है वो आपको ASME section 8 division 1 का UW52 close में मिल जाएगा। तो इसका मैंने अलग से UW51 का वीडियो भी बनाया हुआ है। उसके अलावा मैंने spot RT, full RT और 100% RT ये तीनों में डिफरेंस क्या है उसका भी वीडियो बनाया हुआ है, तो वो भी आपको हमारी चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया का क्वेश्चन मोस्ट ऑफली इंटरव्यू में पूछते ही है, तो ये आपको तैयार करके ही जाना है। उसके अलावा advantages and limitation of radiography testing, ठीक है, तो इसका भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो इसमें मैंने डिटेल में बताया हुआ है कि आरटी जो मेथड है उसके एडवांटेज लिमिटेशन क्या है, तो उसमें से आपको डिटेल मिल जाएगा। उसके अलावा how to do radiographic film interpretation, which are important points to keep in mind during RTFI। ठीक है, तो RTFI करते टाइम क्या क्या पॉइंट जो है वो आपको ध्यान में रखना है और RTFI कैसे करना है, ठीक है, इसका भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने RTFI के स्टेप और इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है वो बताए हुए हैं। तो सबसे पहला जो इसमें स्टेप है, radiographers should be examine, sorry radiograph should be examine for the presence of defects in weld and adjacent material. ठीक है, तो आपका जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट है वो मोस्टली वेल्ड रहता है, पर इसके आजू बाजू वाला एडजेसेंट पेरेंट मटेरियल है जो फिल्म में दिख रहा है वो भी आपको एग्जामाइन करना है, उसमें कोई डिफेक्ट है कि नहीं वो आपको चेक करना है। Examination should be carried out even if the film quality is unacceptable, since gross defects may be visible and the component could be rejected without the need for further radiography. बराबर, तो कई बार कैसा होता है कि आपका फिल्म का क्वालिटी अनएक्सेप्टेबल है, ठीक है, मतलब कि आपको वायर टाइप या होल टाइप IQI जो है वो नहीं दिख रहा है, या फिर डेंसिटी का रिक्वायरमेंट है वो भी अचीव नहीं हो रहा है, तो वो फिल्म अनएक्सेप्टेबल है, फिर भी आपको उसका इंटरप्रिटेशन तो करना ही है। ठीक है, मतलब कि उसमें जो डिफेक्ट है, ग्रॉस डिफेक्ट है, जैसे पोरोसिटी है या अंडरकट है, लैक ऑफ फ्यूजन है, जो डिफेक्ट आपको दिख रहा है उसका interpretation करके आपको रिजल्ट देना ही है, ठीक है, भले ही उसका फिल्म क्वालिटी एक्सेप्टेबल ना हो। क्यों? क्योंकि इसमें जो ग्रॉस डिफेक्ट है वो आपको पता तो है ही, ठीक है, तो आप फिल्म जो है उसको रिजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, तो फर्दर रेडियोग्राफी उसमें करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये हमारा एडवांटेज है, ठीक है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि फिल्म क्वालिटी अनएक्सेप्टेबल हो तो आप फिल्म का आगे interpretation ही ना करें, बराबर। ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है, interpretation तो आपको करना ही है। Defects visible should be noted and the component sentence according to the applicable acceptance criteria, बराबर। तो जो भी आपको डिसकंटिन्यूटी मिलता है और जो भी आपको आपका जो रिजल्ट है उसको नोट करना है रिपोर्ट में, और आपका जो कंपोनेंट है वेल्ड रेडियोग्राफी कर रहे हैं तो वेल्डिंग है या कास्टिंग भी हो सकता है, उसका जो भी एप्लीकेबल एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया है कोड के हिसाब से, उसके हिसाब से आपको ये एक्सेप्ट या रिपेयर जो है वो देना है। Where there is doubt whether an image is due to an internal defect or a surface feature, the weld area should be examined visually to establish the cause. ठीक है, तो कई बार ऐसा होता है कि आपको जो इंडिकेशन मिलता है डिसकंटिन्यूटी फिल्म पे वो सरफेस पे है या इंटरनल है, आपको पता ही नहीं होता है, ठीक है, या फिर आप कंफ्यूज हो जाते हो, तो वो टाइम पे आपको विजुअली, मतलब कि जॉब पे जाके विजुअली चेक करना है कि एक्चुअल में ये डिफेक्ट इंटरनल है या सरफेस पे है, ठीक है। तो ये भी एक आप काम कर सकते हैं। तो ये जो चीज़ है ये interpretation के दौरान आपको ध्यान में रखना है। तो ये टोटल मेरे पास पंद्रह क्वेश्चन थे जो मैंने आपको वीडियो में डिस्कशन किए हुए हैं। इसके अलावा भी अगर आपको कोई क्वेश्चन है जो आपको इंटरव्यू में पूछा गया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Okay, thank you.